हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर उस स्टूडेंट के लिए जो ca final का मई 24 का एग्जाम लिखने वाला है और वो मुझसे मैसेज करके पूछ रहे हैं, सर हमारा मई 24 में एग्जाम है, क्या हम लोगों को Self Paced Online Module की जो किताब है क्या वो हमको मंगवा लेनी चाहिए? तो सबसे पहला सवाल हमारा ये है, क्या वो किताब हमको मल्टी डिसिप्लिनरी, डिसिप्लिनरी वाला जो पेपर है उसमें क्या काम आने वाला है? और दूसरी चीज सर, क्या हमारे पास पुरानी किताब है तो क्या उससे काम चल जाएगा कि हम लोगों को नई किताब मंगवा लेनी चाहिए? तो दोस्तों और एक और सवाल पूछ रहे हैं, सर क्या मैं अगर नई पुरानी किताब ही रखूँ तो क्या आप मेरे को डिफरेंसेस दे सकते हो नई वाली किताब में जो आ रखी है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को एक बार सबसे पहले अपडेट कर देता हूँ, पूरा डिटेल में बताऊँगा, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, मेरी बात जरूर सुन लेना। पर उसके पहले मैं आपको एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ जो आप लोगों को सुनना पड़ेगा। आप मेरी बात सुनना तभी मैं आपकी बात का जवाब दूँगा। दोस्तों ca final डायरेक्ट टैक्स की बात जो है हमारी फोर्थ दिसंबर को शुरू हो चुकी है। हमारे पास 500 से भी ज्यादा बच्चों ने रजिस्टर करवाया है, जो आप देख सकते हैं जब आप हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन करेंगे, और वो सारे बच्चे हमारे लाइव क्लास अटेंड कर रहे हैं। दोस्तों आप लोगों को डायरेक्ट टैक्स की क्लास जो है वो लाइव कर लेनी चाहिए अगर आपके पास समय है, क्योंकि डायरेक्ट टैक्स में सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है डिसिप्लिन। और मैं ये जरूर ख्याल रखूँगा कि आप रोज रोज मेरे से क्लास मेरे साथ साथ करो। किसी दिन आपकी 3-4 दिन क्लास छूट गई, आपका फ्लो टूट गया, तो आप मेरे को मैसेज भी कर दोगे कि सर मेरा फ्लो टूट गया है, प्लीज मेरे को वापस ट्रैक पे ले आओ, और मैं वापस आपको ट्रैक पे ले आऊँगा और ये इंश्योर करूँगा कि आपके क्लासेस एकदम समय पे खत्म हो जाए। कुछ समय बाद मैं आप लोगों को दिखाऊँगा कि हमारे डायरेक्ट टैक्स के फीडबैक्स क्या आ रहे हैं towards the end of the video, ताकि आपको भरोसा हो जाए। अगर आपको, आपको इंटरेस्ट है तो उसको जरूर देख लेना और किसी दोस्तों तक को जरूरत है तो उनको पहुँचा देना, क्योंकि सिर्फ 5000 रुपीज में we are offering 160 hours of exam oriented batch, जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे और बहुत सारे एमसीक्यूज भी होंगे। अब दोस्तों मेरी बात एकदम ध्यान से सुनो, सर क्या हम लोगों ने नई बुक लेनी चाहिए? सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं SPOM में। SPOM में कंटेंट पूरा का पूरा वही है, कंपनीज एक्ट में वही है, सेबी का कंटेंट इन्होंने बहुत एक्सेसिवली बढ़ा दिया है, और इन्होंने जो इन आपका जो इकोनॉमिक लॉ था उसमें पहले 5 एक्ट हुआ करते थे, अब इन्होंने 2 हटा दिए और 3 एक्ट यहाँ पे बचे हुए हैं। और इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड भी इन्होंने आधा ही कर दिया, पर फेमा जितना था उतना ही रखा है इन्होंने। अब दोस्तों इन्होंने सेबी इतना बढ़ाया है कि उसके वजह से हमारे नेट 40 से 45 पेजेस बढ़ गए हैं। पर मैं आपको बताना चाहता हूं सर, आपका जो SPOM का नया बुक आया है ना, वो पुरानी बुक जैसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपकी स्क्रीन पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये आपकी नई किताब है SPOM की, जिसको मैंने पूरा पूरा डिजाइन करवा रखा है। अगर आप देखेंगे इसका इंडेक्स तो इसमें सबसे बड़ी खासियत इस बार क्या है, इस बार समरी नोट्स में एक नया चीज आ रहा है और वो है आपका एमसीक्यूज, जो आपको SPOM में और मल्टी डिसिप्लिनरी में दोनों में हेल्प करेगा। तो दोस्तों ये एमसीक्यूज आपको करने की जरूरत है, 150 से भी ज्यादा एमसीक्यूज इसमें है, और सारे चैप्टर्स जो भी थे उसको अमेंडेड और आपके नए मॉड्यूल के हिसाब से पूरा का पूरा चेंज किया गया है। बहुत सारे छोटे-छोटे चेंजेस हैं। क्या आपको चेंजेस मेरे को दे सकते हो? मैं इम्पॉसिबल है, क्योंकि हमने पूरी बुक ही रीडिजाइन कर दी है। अगर आप देखोगे तो अब बुक पहली जैसी नहीं दिखती है, अब बुक पूरी की पूरी क्या हो गई है, हमारी रीडिजाइन हो गई है। तो आपको ये समझना पड़ेगा that you will have to.
If at all you are interested you should get the new books. But दोस्तों मैं आपको बता दूं, कंटेंट में सबसे मेजर चेंज सिर्फ और सिर्फ सेबी और सेबी में हुआ है बस। कंटेंट में सबसे मेजर चेंज सेबी में हुआ है, बाकी सब चेंजेस अगर आप पुराने बुक से मैनेज करना चाहो तो आप बिल्कुल मैनेज कर सकते हो। पर मेरा सवाल है क्यों मैनेज करना है आपको? आपको एक तो, एक तो क्या मिल रहा है, आपको सिर्फ बुक्स लेनी है। आप बारह बारह पंद्रह पंद्रह हजार के लेक्चर्स लेते हो, यहाँ पे आपको कुछ आठ सौ नौ सौ रुपए में बुक्स मिल रहे हैं। बुक्स की प्री, प्री बुकिंग है जो सेवनटीन तक रहेगी, तो आप प्री बुकिंग में बुक्स को ले लो और अपने पास एक नई कॉपी आपने रखना चाहिए। एमसीक्यूज भी इसमें इंक्लूडेड है करके। अब दोस्तों ये जो बुक है ना, ये आप देखेंगे ढाई सौ पेज में पूरा लॉ जो है इसमें समराइज हो जाता है। और इसमें आप देखेंगे सबसे बड़ी बात यह है कि सेबी के जितने भी चेंजेस आए हैं वो सेबी के सारे चेंजेस इसमें ऐड किए गए हैं और जो नए चैप्टर्स हैं उसको भी मैंने बैठ करके समराइज किया है, तो आप वो यूज कर सकते हो। अब दोस्तों आपको एक चीज समझना पड़ेगा, क्या आपको ये मल्टी डिसिप्लिनरी क्या आपको ये मल्टी डिसिप्लिनरी में हेल्प करेगा? हाँ जी सर, बिल्कुल हेल्प करेगा। व्हाई नॉट? बिकॉज आप अगर मल्टी डिसिप्लिनरी का क्या करेंगे, सिलेबस उठा करके देखेंगे तो उसमें आप देख सकते हैं कि इन्होंने अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स को लेकर के, रेम्यूनरेशन को लेकर के क्वेश्चंस पूछे। तो आप लोगों ने ये बुक मंगवा करके आप लोगों ने किस तरीके से तैयारी करनी है, अगर आप पेपर सिक्स की तैयारी करने की सोच रहे हैं तो किस तरीके से तैयारी करनी है, उसमें मैंने एक वीडियो बनाया है, वो वीडियो आप जाकर के देख लो, उसमें मैंने डिटेल में बताया है, उसमें आपको ये बुक भी हेल्प करने वाली है। पर आप लोगों ने जरूर ले लेना चाहिए। सर अगर हम नहीं लेना चाहते तो आप क्या हेल्प करोगे? एक ही हेल्प कर सकता हूं राजा, जो मैं आपके लिए कर दूंगा। मैं आपका जो सेबी का नया वाला चैप्टर है ना, सेबी का नया वाला चैप्टर जो है उसको मैं डाल दूंगा आपके Telegram पे, पर उसको आप लेकर के कुछ नहीं करने वाले, आप उसको बैठ के नहीं पढ़ने वाले हो, ये मेरे को पक्का पक्का पता है, पर मैं फिर भी आपकी खुशी के लिए डाल दूंगा। बाकी चैप्टर्स के जो छोटे मोटे चेंजेस है वो मैंने जेन्युइनली नहीं ट्रैक किया है तो मैं आपको नहीं दे पाता, होता तो मैं आपको दे देता, पर बहुत सारे मैंने छोटे मोटे चेंजेस कर रखे हैं, बुक्स को भी थोड़ा अपग्रेड किया है तो आपको मजा आ जाएगा। तो दोस्तों आप लोग अगर जेन्युइनली लेने का सोच रहे हो तो इसके प्राइसेस बढ़ने वाले हैं सत्रह तारीख के बाद से। पहले मैंने टेंथ को सोचा था, पर बुक्स हमारी प्रिंटिंग में लेट गई क्योंकि मैंने सेबी का भी समरी ऐड कर दिया उसमें। पहले सेबी का समरी नहीं आने वाला था, पर सेबी का भी समरी ऐड कर दिया। तो आप अभी सत्रह तारीख से डिस्पैच होने वाली है, तो उसके पहले प्री बुकिंग है, तो आप सेवनटीन्थ तक अगर रजिस्टर करोगे, और सिंपल बात है राजा, फीफो बेसिस पे ऑर्डर्स होने वाले हैं, तो आप अगर जितनी जल्दी ऑर्डर करोगे उतना जल्दी आपको, उतना ज्यादा आपका फायदा होने वाला है। तो दोस्तों my point is that seventeen के पहले ऑर्डर कर लो, बुक्स की एक कॉपी अपने पास रख लो, जब भी जैसे भी जरूरत पड़ेगी, आईसीएआई का जिस दिन अनाउंसमेंट आएगा, अगर कोई क्लैरिफिकेशन आया तो आपको पता है इतनी रश लगने वाली बुक इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। So might as well early order, order it early and keep it with yourself, because we are taking seven to eight days to deliver it. Alright, so I think you should have it. और मैंने आपको अपने तरफ से ऑफर कर दिया, मैं सेबी दे दूंगा। सर क्या आपको कोई रिवीजन वीडियोस नए आने वाले हैं? नहीं जी, बिल्कुल भी रिवीजन वीडियोस नहीं, नए नहीं आने वाले हैं। अभी पूरा ध्यान मेरा डीटी और डीटी के रिवीजन वीडियोस में है। तो मई 24 के लिए आपको बहुत प्यारे, बहुत अमेजिंग डीटी के नोट्स भी मिलेंगे और डीटी के रिवीजन ऑडियोज वीडियोस भी मिलेंगे। पर अभी लॉ में फिलहाल मैं इस, इतनी एनर्जी नहीं डाल रहा। जितनी एनर्जी तुम डीटी में डालोगे उतनी मैं डीटी में डालूंगा, और जितनी एनर्जी तुम लॉ में डालोगे उतनी मैं लॉ में डालूंगा, और तुम नहीं डाल रहे हो लॉ में एनर्जी, ठीक है। तो दोस्तों ये हम लोग करने वाले हैं, आप लोग एक बार बुक्स जाकर के चेकआउट कर, कर सकते हैं। जो आपका चैप्टर वन है उसका उसका सैंपल मैंने लिंक में दे रखा है, तो आप वो जा करके चेक कर सकते हो, तो आपको समझ आ जाएगा बुक्स नए में कैसी लग रही है। और ये इंडेक्स आप देख सकते हो ताकि आपको पता हो क्या-क्या कवरेज है। डिस्क्लेमर आपको मैं दे देता हूं, एक चैप्टर जिसका नाम है ई फाइलिंग, वो ई फाइलिंग नाम का चैप्टर हमने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है। अगर आप देखोगे उनके सिर्फ एमसीक्यूज इंक्लूड किए हैं। The reason is that e filing में बहुत सारे फॉर्म नंबर्स हैं, सीक्वेंस में पूरा फॉर्म नंबर्स है, और सर उसमें इंटरमीडिएट के भी बहुत सारे सिलेबस का फॉर्म नंबर है, आप उसको नहीं पढ़ सकते राजा। तो उसके लिए अपन आईसीएआई का जो मॉड्यूल है ना उसी को रेफर करेंगे अगर जरूरत पड़ी। मैं कहूंगा बाकी सब कर लो, उसके बाद समय बचेगा तो देख लेंगे। ठीक है दोस्तों, so this is it from my side. I hope this video was helpful for you. मैंने बोला था आखिरी में जाते जाते आप लोगों को मैं कुछ फीडबैक्स दिखाऊंगा, रुक करके देख लेना। यही फीडबैक्स मैंने कल के SPOM वाले वीडियो, अपने जो पेपर 6 वाली वीडियो थी उसमें भी दिखाया था। दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को कुछ बा-, बातें बता दूं कि ये लेक्चर ज्वाइन करने की वजह से बच्चा जो है, आप सिर्फ हाईलाइटेड चीजों पे फोकस करना, बाकी आप पढ़ सकते हो आराम से, पर हाईलाइटेड वाले पे फोकस करना। बच्चा कहता है सर मैं ऑफिस से समय से निकल जाता हूँ जिसकी वजह से मैं लेक्चर आराम से देख पाता हूँ। तो एक तो आपका ऑफिस का टाइम यूटिलाइज हो गया, दिन भर का समय वेस्ट नहीं हो रहा है। फिर कहते हैं sir you don't assume that everyone remembers everything from the intermediate level, which is what I say कि मैं नहीं अज्यूम करता हूं, तुम लोगों को जो चीजें सही तुमको नहीं याद है यही सोच के मैं पूरा स्क्रैच से पढ़ाता हूं। That helps a lot of people. उसके बाद दोस्तों when we get feel drained out towards the end, the energy you get into the lecture. मुझे पता है कि जब लेक्चर शाम को 8 से 10:30 होता है तो आप 9:30 बजे के बाद नेचुरली थक जाते हो। जब तुम्हारी एनर्जी हाफ होती है मेरी नेचुरली डबल हो जाती है। उसके बाद दोस्तों ये देखो इन्होंने क्या लिखा है, सर आप बेयर एक्ट पढ़ाते हो क्या? ये देखो जी हाँ जी हाँ, बेयर एक्ट बिल्कुल पढ़ाते हैं, बेयर एक्ट पढ़ाते भी है। उसके बाद मक्खन जैसा एक्सप्लेनेशन होता है और उसके बाद बेयर एक्ट जो है वो स्ट्रीमलाइन हो जाता है। दोस्तों ये मेरी बातें नहीं है, तुमको या तो दो चीज सोच सकते हो तुम कि सर के जेन्युइन स्टूडेंट के फीडबैक है या सर ने बहुत पैसे देकर के लिखवाए, पर तुम पढ़ोगे ना तो तुमको समझ आएगा ऐसा जेन्युइनली नहीं लिखवा सकते। सर उसके बाद इन्होंने क्या लिखा है, कम हो, बहुत लोग सोचते हैं सर शाम को डीटी पढ़ पाएंगे क्या? I feel I don't have to force myself to pay attention, you will not have to force yourself to pay attention. उसके बाद दोस्तों teaching टेक्निक, रिलेटेबल बातें करके कॉन्सेप्ट समझाना and your clear and concise concept books. बच्चों को बुक्स को लेकर के सवाल है, आपको बुक्स भी मिलेंगे और क्लियर एंड कंसाइज बुक्स मिलेंगे। और इन्होंने कहा है कि तो आप तो लॉ से भी बेटर हो डीटी में, too early to say that, but ठीक है सर। इसके बाद इन्होंने कहा है, मैडम ने कहा है, we can see all the efforts that you are putting in the subject to make it easy for us and even fun. बहुत मजा आती है सर क्लास में, बहुत फनी एग्जांपल्स होते हैं, बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें होती है, स्पीड एकदम परफेक्ट है, डेली डेडिकेटेड रिवीजन होता है और D-, DT भी संभल जाएगा अगर आप रिवीजन साथ-साथ कर लोगे। और नोट्स का तो क्या ही कहें sir, only you can provide such beautiful crisp and yet detailed, which is what I always want to make when it comes to making notes, that it should be crisp but very detailed, emphasizing on each point जहां मिस्टेक हो सकती है। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी चेक्स में हम लोग ने बहुत काम किया है डीटी में। अब दोस्तों।
मॉड्यूल कवरेज होगा क्या sir? I used to refer module and I find that each and every word written in the module I can relate it with the example. Sir students के जेन्युइन फीडबैक है, कोई एक्स्ट्रा ड्रैगिंग नहीं होती क्लास में, इसीलिए समय पे रेगुलर बैच वाला कंटेंट आपको एग्जाम ओरिएंटेड में मिलेगा। दोस्तों इससे कम आपको किसी फास्ट ट्रैक वास्ट ट्रैक की जरूरत नहीं है। फास्ट ट्रैक करने से अच्छा ये बैच लेने के बाद रिवीजन वीडियोस देख लेना, काम हो जाएगा। आपको कोई फास्ट ट्रैक वगैरह की जरूरत नहीं है, आपको कोई रेगुलर की जरूरत नहीं है। All you need is this batch, चाहे आप पहली बार पढ़ रहे हो चाहे आप आखिरी बार पढ़ रहे हो। तो दोस्तों अगर आप किसी अपने फ्रेंड को जानते हो तो उनको ये लेक्चर्स रिकमेंड जरूर करना, और आपसे मैं मिलूंगा बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। Until then do make sure that you subscribe to this channel because a lot of videos will be coming up in this channel, and I will see you soon again. This is your CA buddy Shubham Singhal signing off.